हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। तो आज हम बात करेंगे nifty की और bank nifty की। आने वाले समय में सोमवार को बाजार कैसा रह सकता है और साथ साथ पूरे हफ्ते में भी कैसा बाजार का मूड रह सकता है, उसको हम analysis करने की कोशिश करेंगे। यहाँ पर अगर आप नए हैं इस चैनल के ऊपर तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें अगर आपको जानकारी अच्छी लगे तो। सबसे पहली बात है, भले आप फ्यूचर एंड ऑप्शन के अंदर काम करते हो या नहीं, लेवल्स जो होते हैं वो काफ़ी यूजफुल रह सकते हैं। मतलब कि पुट और कॉल खरीदना बेचना, वो भी in the money, at the money या फिर आउट the money, वो अपनी अपनी स्ट्रेटजी की बात है। लेकिन जो लेवल्स होते हैं वो काफ़ी यूजफुल रह सकते हैं। और साथ साथ मुझे ऐसा लग रहा है कि जो सपोर्ट और रजिस्टेंस जो होते हैं वो काफ़ी यूजफुल रह सकते हैं। अगर एक सपोर्ट नीचे की तरफ टूटता है तो उसके बाद का जो सपोर्ट होता है वहाँ तक जाने की संभावना रह सकती है। एक रजिस्टेंस अगर ऊपर की तरफ जाता है, टूटता है, तब उसके बाद का जो रजिस्टेंस होता है वहाँ तक जाने की संभावना रह सकती है, ऐसा मुझे लग रहा है। तो ये सपोर्ट और रजिस्टेंस जो होता है काफ़ी यूजफुल रह सकते हैं, उसके ऊपर आप चाहे तो नज़र बना के रख सकते हैं। पिछली बार भी हमने कई बार हमारे दूसरे वीडियोज़ के अंदर हमने चर्चा की थी कि बाईस हज़ार दो सौ पच्चीस का लेवल, बाईस हज़ार दो सौ पच्चीस का nifty का लेवल अगर टूटता है तो उसके बाद एक अच्छी तेज़ी आने की संभावना रह सकती है। और बिल्कुल वही हुआ सोमवार, गुरुवार के दिन, कल के दिन अगर देखेंगे तो। अब यहाँ पर जो है इसने अपने लाइफ टाइम हाई के आसपास से रजिस्टेंस फेस किया है, नीचे आया है, तो आने वाले समय में कहाँ तक जा सकता है वो हम देखेंगे। पहले तो कुछ इंडिकेटर्स भी लगाए गए। पंद्रह मिनट का चार्ट देखिए तो यहाँ पर अगर देखें आध आखिर के पौने घंटे के आसपास यहाँ पर ये पंद्रह मिनट का चार्ट है, तब प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली। और ये नेचुरल सी बात है कि अगर देखें तो फिफ्टी टू वीक हाई के आसपास से गया, वहाँ पर एक जो है इसने रजिस्टेंस फेस किया। अब यहाँ पर देखें वीकली चार्ट के अंदर तो ये कब से जो है यहाँ पर तेज़ी बनी हुई है। यहाँ पर भी वही सिचुएशन थी, दो बार इसने बीस हज़ार के लेवल के आसपास इसने जो है रजिस्टेंस फेस किया था, उसके बाद नीचे आया, फिर ये इसके अंदर ये ब्रेकआउट आया और फिर वापस से ये तेज़ी आई। और यहाँ पर भी अभी भी वही सिचुएशन ऐसी कहीं ना कहीं बनी हुई है। एक तो यहाँ पर इसने जो है रजिस्टेंस फेस किया, बिल्कुल उसी लेवल के आसपास अभी ये रजिस्टेंस फेस कर रहा है। तो अगर इस लेवल को ये पार करता है तब इसके अंदर जो है एक अच्छी तेज़ी और आने की संभावना रह सकती है। वो जो है हम पूरे हफ्ते की बात कर रहे हैं। सोमवार और मंगलवार की अगर बात, सोमवार की भी हम बात करेंगे, पहले तो यहाँ पर वीकली चार्ट के ऊपर थोड़ा सा जूम किया हुआ है तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पर, जैसे कि ये पिछले तीन हफ्ते पहले की बात है, तब भी इसी लेवल के आसपास इसने रजिस्टेंस फेस किया था। उसके बाद अब इस हफ्ते गुरुवार को इसने यहाँ पर रजिस्टेंस फेस किया। तो इस लेवल को अगर पार करता है, इस हाई को पार करता है, तब इसके अंदर मुझे ऐसा लग रहा है कि बाईस हज़ार आठ सौ से तेईस हज़ार तक जाने की संभावना रह सकती है। अदरवाइज थोड़ा सा कंसोलिडेशन इसके अंदर रह सकता है। नीचे में सपोर्ट की बात करें तो इस हफ्ते का जो लो है उसके आसपास इसको एक अच्छा सपोर्ट मिल सकता है। और बाईस हज़ार एक सौ से लेकर ये जो इक्कीस हज़ार और नौ सौ का जो लेवल है इन इनके रेंज के अंदर। अब यहाँ पर कुछ इंडिकेटर्स लगाए हैं, ये काफ़ी यूजफुल रह सकते हैं। यहाँ पर अभी देखें तो बुलिंजर बैंड का इंडिकेटर्स, और ये भी अगर देखें तो आप काफ़ी इंपॉर्टेंट एक यूजफुल रह सकता है। ऊपरी लाइन जो होती है वहाँ पर रजिस्टेंस फेस कर सकता है, जैसे कि यहाँ पर की थी, उसके बाद मिडिल लाइन के आसपास इसने सपोर्ट लिया था, फिर जो है यहाँ पर ऊपरी लाइन के आसपास सपोर्ट लिया, रजिस्टेंस फेस किया, उसके बाद नीचे आया। जब मिडिल लाइन को तोड़ता है तब नीचे आने की संभावना रहती है, जो इसकी निचली लाइन होती है। और यहाँ पर भी जो है निचली लाइन के आसपास इसने सप, एक सपोर्ट लेकर वापस से बाउंस बैक आया।
और ये जब मिडल लाइन को नीचे से ऊपर जब क्रॉस किया तो वापस से ऊपरी लाइन तक के आसपास गया। अभी इसकी ऊपरी लाइन जो है, और इन तीनों ही लाइन के अंदर डेली चेंजेस होते रहते हैं। और अभी इसकी ऊपरी लाइन जो है बाईस हज़ार छः सौ के आसपास है। अभी ये थोड़ी सी और ऊपर जा रही है, तो अगर इस लेवल को क्रॉस करता है तो सबसे पहले तो बाईस हज़ार छः सौ, साढ़े छः सौ तक जाने की संभावना रह सकती है। लेकिन सोमवार को इतनी तेज़ी आई ऐसा अभी लग नहीं रहा, क्योंकि ये आखिर जो है आधे घंटे पौने घंटे के अंदर एक गिरावट देखने को मिली है, तो थोड़ा सा कंसोलिडेशन हो सकता है ऐसा लग रहा है। अब यहाँ पर देखें एमएसीडी को, तो ये एक चीज़ यहाँ पर पॉजिटिव दिख रही है। इसके अंदर अभी थोड़ा बहुत ही अगर तेज़ी आई, मतलब कि बाईस हज़ार चार सौ के आसपास, तो भी इसके अंदर एक एमएसीडी का बुलिश क्रॉसओवर हो सकता है। तो उस सिचुएशन के अंदर आने वाले समय में और तेज़ी की पॉसिबिलिटी हो सकती है और ये हाई को ब्रेक करके पूरे हफ्ते की बात करें और ऊपर निकलने की संभावना इसकी रह सकती है अगर सब कुछ बढ़िया रहा तो। अब यहाँ पर देखें डेली चार्ट के ऊपर, अब इसके सपोर्ट और रजिस्टेंस देख लेते हैं, नज़दीकी सपोर्ट और रजिस्टेंस भी देख लेते हैं और दूर के भी, यानी कि पूरे हफ्ते के भी। तो पहले अभी बाईस हज़ार तीन सौ छब्बीस के आसपास का यहाँ पर लेवल है। पहला इसका जो सपोर्ट एरिया दिख रहा है बाईस हज़ार दो सौ चालीस के आसपास का जोन, उसके नीचे जो है तकरीबन बाईस हज़ार और एक सौ पचास, और उसके नीचे जो है तकरीबन बाईस हज़ार और पचास का जोन। तो ये अभी इसके जो है नज़दीकी एक सपोर्ट दिख रहे हैं। रजिस्टेंस की बात करें तो जैसे कि हमने चर्चा की, पहला इसका रजिस्टेंस जो है बाईस हज़ार चार सौ के आसपास दिख रहा है, उसके बाद देखें तो बाईस हज़ार चार सौ साठ, और उसके ऊपर जो है ये जो इसने हाई बनाया था उसी लेवल के आसपास अभी भी, जो कि बाईस हज़ार और पाँच सौ के आसपास है। इस लेवल को अगर पार करता है तब और तेज़ी आने की संभावना रह सकती है। और थोड़े से दूर के सपोर्ट देखें और रजिस्टेंस की बात करें तो तकरीबन नीचे में जो है जैसे कि ये एक तो इक्कीस हज़ार और नौ सौ के आसपास का जोन, उसके नीचे जो है तकरीबन इक्कीस हज़ार सात सौ पचास के आसपास का जोन, पूरे हफ्ते की अगर बात करें तो। और उसके बाद जो है रजिस्टेंस की बात करें तो अगर इस लेवल को पार करता है ये जो इसने हाई बनाया था, तब मुझे ऐसा लग रहा है कि ये बाईस हज़ार और छः सौ से लेकर छः सौ पचास सबसे पहला इसका यहाँ पर एक तो एक रजिस्टेंस का सामना करना पड़ सकता है। उसके बाद जो है बाईस हज़ार आठ सौ और उसके बाद जो है तकरीबन तेईस हज़ार के आसपास का जोन, तो यहाँ पर इसको जो है रजिस्टेंस का सामना करना पड़ सकता है पूरे हफ्ते की यहाँ पर बात करें तो। तो ये रही nifty की बात। और अब देख लेते हैं bank nifty. इसके अंदर जो है कुछ सिचुएशन थोड़ी सी अलग यहाँ पर दिख रही है। एक इसके अंदर हायर हाई और हायर लो की सिचुएशन बनी हुई है। अभी हम वो भी देखेंगे, थोड़ा सा जूम करके, जूम इन करके चार्ट। यहाँ पर अभी भी फाइव और नाइन डेज के मूविंग एवरेज के ऊपर काम कर रहा है, स्ट्रेंथ बनी हुई है, कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है। और पहले तो यहाँ पर डेली चार्ट के ऊपर थोड़ा सा जूम इन किया हुआ है, तो इसको आप देख सकते हैं हायर हाई और हायर लो की सिचुएशन बनी हुई है। तो जब तक ये लो जो इसने पिछली बार यहाँ पर बनाया था, इसके ऊपर का लो इसने बनाया, तो ये लो जब तक बरकरार है जो कि छियालीस हज़ार के आसपास का है, तब तक इसके अंदर ऐसा लग रहा है कि अगर सब कुछ बढ़िया रहता है तो और एक नया हाई बनाने की संभावना रह सकती है। और ये इसका हाई जो है तकरीबन अड़तालीस हज़ार के आसपास का बनाया था और ये अभी पूरा का पूरा तेज़ी का चैनल चल रहा है इसके अंदर। अब यहाँ पर इसके भी बुलिंजर बैंड लगाया है, तो यहाँ पर आप देखें तो निचली जैसे कि अगर लाइन जो है इसकी छियालीस हज़ार के आसपास है। अगर एक मेजर सपोर्ट की, एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट की बात करें शॉर्ट टर्म की, तो वहाँ पर दिख रहा है उसके ऊपर जो है मिडल लाइन इसकी सैंतालीस हज़ार के आसपास और ऊपर की लाइन जो है वो फोर्टी एट थाउजेंड के आसपास, बिल्कुल एक राउंड फिगर नंबर्स के आसपास ही इसके अंदर जो है सपोर्ट और रजिस्टेंस ये यहाँ पर अभी दिख रहे हैं बोलिंजर बैंड की बात करें तो। लेकिन उसके पहले की सपोर्ट और रजिस्टेंस की भी हम बात करेंगे। और यहाँ पर भी अभी देखिए एमएसीडी को अगर देखें तो थोड़ा सा इसके अंदर जो है अभी गैप है ये बुलिश क्रॉसओवर होने में। अगर थोड़ी सी तेज़ी और आती है तो इसके अंदर भी एक जो है बुलिश क्रॉसओवर हो सकता है और उस सिचुएशन के अंदर इस हाई को भी अगर ये क्रॉस करे तो मुझे ऐसा लग रहा है कि ये फोर्टी नाइन थाउजेंड तक जाने की इसकी संभावना रह सकती है, या फिर उसके ऊपर पूरे हफ्ते की बात करें तो सब कुछ बढ़िया रहता है तब की बात है। यहाँ पर अभी इसके सपोर्ट और रजिस्ट्रेशन हम देख लेते हैं फोर्टी सेवन थाउजेंड और वन हंड्रेड के आसपास का अभी इसने क्लोजिंग दी है गुरुवार को। तो सबसे पहले अगर देखें सपोर्ट की बात करें सोमवार को भाई मुझे ऐसा लग रहा है कि इसके अंदर भी जो है थोड़ा बहुत जो है कंसोलिडेशन हो सकता है, because की ऊपर से नीचे एक ये प्रॉफिट बुकिंग आई है तो हो सकता है कि सोमवार थोड़ा इसके अंदर जो है कंसोलिडेशन रहे ऊपर और नीचे की तरफ। अगर देखें पहले सपोर्ट की बात करें तो मुझे ऐसा लग रहा है कि इससे नीचे में जो है तकरीबन फोर्टी सिक्स थाउजेंड और एट हंड्रेड के आसपास का एक सपोर्ट मिल सकता है। उसके बाद देखें तो फोर्टी सिक्स थाउजेंड और फाइव हंड्रेड और उसके नीचे जो है फोर्टी सिक्स थाउजेंड और टू हंड्रेड के आसपास का जोन, ये इसके नज़दीकी सपोर्ट दिख रहे हैं। रजिस्टेंस की बात करें तो फोर्टी सेवन थाउजेंड और थ्री हंड्रेड फिफ्टी, उसके बाद देखें तो forty seven thousand five hundred fifty और उसके ऊपर जो है फोर्टी सेवन थाउजेंड और आठ सौ के आसपास का जोन। तो ये अभी इसके जो है नज़दीकी सपोर्ट और रजिस्टेंस दिख रहे हैं। थोड़े से पूरे हफ्ते की अगर बात करें, दूर के सपोर्ट की बात करें तो मुझे ऐसा लग रहा है कि नीचे में जो है तकरीबन छियालीस हज़ार और एक सौ के आसपास का जोन, उसके नीचे जो है पैंतालीस हज़ार और पाँच सौ के आसपास का जोन। और रजिस्टेंस की बात करें तो अगर इस हाई को क्रॉस करता है तब पहले तो जो है फोर्टी एट थाउजेंड और सिक्स हंड्रेड के आसपास, और उसके बाद जो है तकरीबन forty nine thousand and two hundred के आसपास का जोन। तो ये अभी इससे थोड़े से दूर के रजिस्टेंस दिख रहे हैं इसके अंदर। तो इन सभी सपोर्ट और रजिस्टेंस के ऊपर आप चाहे तो नज़र बना के रख सकते हैं। तो आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपको जानकारी अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और सब्सक्राइब जरूर करें हमारे चैनल को ऐसी जानकारी के लिए। सोमवार को वापस इसके ऊपर डिटेल में चर्चा करेंगे। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ, आप कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले, और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मैच्योरिटी के साथ खुद ही ले। ये वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पस के लिए बनाई है, मेरी तरफ से कोई भी बाई या सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.